Chhattisgarh के रायपुर स्थित कृष्णा नगर में कम्युनल वायलेंस हुआ है। इनफैक्ट 8 तारीख की शाम होलिका दहन पे एक कम्युनिटी ने आरोप लगाया है कि भगवान के पोस्टर फाड़ के होलिका दहन की आग में जलाया दूसरी कम्युनिटी के लोगों ने। ये जो इंसिडेंट है ये कृष्णा नगर में है हुआ है, जहां पर मैं अभी मौजूद हूं। ये जो वुडन फ्रेमवर्क आप देख रहे हैं, इसी वुडन फ्रेमवर्क में शिवजी की पोस्टर लगी हुई थी और इसी पोस्टर को फाड़ कर फेंका गया है। 7 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस तुरंत हरकत में आके उन्हें हिरासत में लिया है और एफआईआर लॉन्च हो गई है। एफआईआर में आईपीसी की कई धाराएं भी लगाई गई हैं। अगर मैं इस एरिया का ब्यौरा दूं तो ये काफी रिलीजियसली सेंसिटिव एरिया है। यहाँ के उल्टे हाथ में यहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी के लोग रहते हैं और right hand side Hindu community के लोग रहते हैं और बिल्कुल लेफ्ट हैंड यहाँ पे जब आप देखें मुस्लिम कम्युनिटी के लोग जहाँ पर रहते हैं, यहाँ पर एक मस्जिद अंडर कंस्ट्रक्शन है और इसी मस्जिद के साइड में ये पोस्टर जब लगाया जाता है तो कुछ मिसक्रिएंट्स आते हैं उस कम्युनिटी से और उसे फाड़ कर होलिका दहन की आग में लगाकर चले जाते हैं। पुलिस हरकत में नहीं आती है इनिशियली, लेकिन यहाँ के जो लोग हैं, जो हिंदू कम्युनिटी की जो औरतें हैं, वो यहाँ पर रोड में आ जाती हैं, काफी प्रोटेस्ट करती है, भारी मात्रा में, भारी तादाद में आकर प्रोटेस्ट करती हैं और तुरंत डिमांड करती है कि एक्शन हो। और इसी के चलते फिर पुलिस हरकत में आती है और सभी को गिरफ्तार करती है। 7 आरोपी हैं, उसमें 5 नाबालिग हैं और 2 बालिग हैं। हम अभी सीएसपी राजीव शर्मा से भी बात करने की कोशिश करेंगे इस पूरे इंसिडेंट का, वो हमें डिटेल बताएंगे। लेकिन ये जो एरिया है ये कृष्ण नगर में आता है और ये रायपुर कैपिटल की हम बात कर रहे हैं, Chhatisgarh का जो राजधानी है। और ये जो पूरा इंसिडेंट है ये 8 तारीख की शाम को हुआ है और हम अभी राजीव शर्मा जी से बात करेंगे इस पूरे इंसिडेंट के बारे में कि कार्रवाई कहां तक पहुंची है और आगे किस तरह से इस कार्रवाई को आगे भी बढ़ाया जाएगा, क्या इंटरोगेशन किया जाएगा, किस तरह से ये कार्रवाई आगे बढ़ेगी। aaj tak पर आपका स्वागत है। एग्जैक्टली 8 तारीख की शाम को क्या हुआ था राजीव जी और अभी किस तरह की कार्रवाई ऑलरेडी हो चुकी है?
7 तारीख को होलिका दहन हुआ था और सामने जैसे देख रहे हैं वहाँ पे शिव जी की प्राण प्रतिष्ठा का पोस्टर लगा हुआ था और होलिका दहन के काफ़ी देर रात्रि, सुबह सुबह कह सकते हैं, इस पोस्टर को एक समाज विशेष वर्ग के जो वो हैं असामाजिक तत्व, उनने उसको होलिका दहन में जला दिया। और इस घटना के बारे में जब दूसरे वर्ग विशेष को पता चला तो इसको लेके एक तनाव की स्थिति निर्मित हो गई। तो पुलिस बल को जैसे ही ये 9 तारीख को शाम को उनको पता चला गया था और अभी आज हमको पता चलने पर हम लोग मौके पे पहुंचे। सुबह सुबह पर्याप्त बल लगा हुआ है और उनको स्थिति अभी सामान्य है। और उस घटना पर से जिसमें शिव जी के पोस्टर को जलाया गया है उसमें 295, 153 ए, 435, 147 भारतीय दंड विधान के तहत अपराध पंजीबद्ध किया गया है। और जो इस कृत्य को अंजाम दिए हैं ऐसे 7 लोगों को कस्टडी में लिया गया और 2 उसमें वयस्क हैं, उनको न्यायालय पेश करके जुडिशियल कस्टडी में जेल दाखिल किया गया है। 5 जो आरोपी हैं वो माइनर्स हैं, तो उनको उनके खिलाफ सामाजिक पृष्ठभूमि रिपोर्ट पेश करके जेजे बोर्ड में पेश किया जाएगा और इसमें विवेचना जारी है और अभी स्थिति सामान्य है यहाँ पे।
आप लोग मैं देख रही हूँ काफी तादाद में भी यहाँ पर आए हैं ताकि और अनटूवर्ड इंसिडेंट यहाँ पर ना हो और स्थिति को कंट्रोल में रखा जाए। आप लोग कितने देर यहाँ पर मौजूद रहेंगे, कितने ये क्योंकि बहुत सेंसिटिव मामला है। कल भी कहा जा रहा है कि हनुमान चालीसा का वो यहाँ पे पाठ करेंगे मस्जिद के आगे, तो ये कहीं ना कहीं टेंशन बढ़ा सकता है, कम्युनल टेंशन।
नहीं, अभी तो स्थिति सामान्य है, यहाँ पर्याप्त बल लगा हुआ है और आने वाले कल का हमारे पास भी आसूचना है और इनके वर्ग के प्रमुख लोगों से भी बात करेंगे। और अभी स्थिति वैसे उतनी तनावपूर्ण नहीं है। इस घटना में जो संलिप्त थे वो आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद स्थिति लगभग अभी सामान्य है और तेजी से सामान्य हो भी रही है।
यहाँ पे औरतों ने काफी ज्यादा प्रोटेस्ट किया था, भारी मात्रा में औरतें बाहर आई थी और उन्होंने डिमांड किया था कि एक्शन जल्द से जल्द होना चाहिए। क्या स्टार्टिंग में एक्शन लेने में पुलिस की देरी हुई?
नहीं, पुलिस ने जैसे संज्ञान में आया, पुलिस आज सुबह संज्ञान में आया, तुरंत अपराध पंजीबद्ध किया गया और 7 लोगों को कस्टडी में लिया गया, 2 को जेल दाखिल किया गया है। बाकी के खिलाफ जजे बोर्ड में सामाजिक पृष्ठभूमि रिपोर्ट पेश करके उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी।
बिल्कुल, 7 लोगों को अभी फिलहाल गिरफ्तार कर लिया गया है और पुलिस के संज्ञान में ये जो पूरा मैटर है वो सुबह आया, जैसे कि सीएसपी राजीव शर्मा बता रहे हैं। मैं आपको और भी दिखाना चाहूंगी कि वो जो पोस्टर है किस तरह से वो पोस्टर यहाँ पे फाड़ा गया था, उसका सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद है पुलिस के पास जो उन्होंने मुहैया कराया मीडिया को भी। लेकिन मैं आपको उस पोस्टर की शक्ल दिखाना चाहती हूँ कि किस तरह का पोस्टर बिल्कुल वहां पर लगा हुआ था। ये इक्वल डिस्टेंसेस पे ये पोस्टर लगाए गए थे। होलिका दहन और होलिका दहन का माहौल था काफी ज्यादा उस समय, बहुत सेंसिटिव माहौल रहता है, हुड़दंग ऑलरेडी लोग अपने काफी ज्यादा एलिमेंट पर होते हैं और बिल्कुल ये जो पोस्टर है जो आप देख रहे हैं मेरे पीछे, यही पोस्टर वहां पर लगाया गया था और इसी पोस्टर को फाड़ कर यहाँ पे काफी ज्यादा कम्युनल टेंशन हुआ, कम्युनल वायलेंस हुआ। लेकिन अभी जैसे कि पुलिस बता रही है स्थिति काफी ज्यादा कंट्रोल में है और अभी अच्छा खासा पुलिस की तैनाती भी है ताकि अनटूवर्ड कोई भी इंसिडेंट होने से बचे। मैं सुमी राजपन, वीडियो जर्नलिस्ट राघवेंद्र के साथ Chhatisgarh से aaj tak.